सभी व्यूअर्स को मेरा नमस्कार। आज की इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे reasoning के बारे में कि हमें reasoning की तैयारी कैसे करनी चाहिए, क्या strategy अपनानी चाहिए और किन किन रिसोर्सेज से तैयारी करनी चाहिए। तो आज की वीडियो को अगर आप कंप्लीट एंड तक देखोगे तो आपको reasoning के बारे में सारे आपके डाउट्स क्लियर हो जाएंगे और आपको पता चल जाएगा कि आपको किसी भी गवर्नमेंट जॉब के एग्जाम के लिए reasoning की प्रिपरेशन कैसे करनी चाहिए। वीडियो स्टार्ट करने से पहले जिन लोगों ने अब तक हमारे चैनल्स को सब्सक्राइब नहीं किया, हमारे दोनों चैनल्स कपूर खानदान व्लॉग्स और Kapoor GuruCool को सब्सक्राइब कर दो। तो चलिए शुरू करते हैं। तो बात करते हैं कि reasoning की जो प्रिपरेशन है वो कैसे करनी चाहिए इन सब किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम के लिए। अगर आप reasoning की तैयारी कर रहे हैं तो आपको क्या strategy अपनानी चाहिए, किस बुक से पढ़ना चाहिए, कैसे पढ़ना चाहिए, उसके बारे में बात करेंगे। तो सबसे पहले तो आप लोगों को ये बता दूं कि reasoning कोई बहुत ज़्यादा मुश्किल चीज़ नहीं है, बहुत ही आसान चीज़ है। सिर्फ आपकी लॉजिकल थिंकिंग के ऊपर डिपेंड करता है। आपने जो बचपन से लेकर के आज तक जैसे आप पढ़े हो, सिर्फ आपको वही माइंड अप्लाई करना है। मतलब ऐसा भी नहीं है कि आपको कुछ बचपन की चीज़ें ऐसी याद होनी चाहिए कि जैसे कि अगर जीके की बात करें तो भाई जीके में तो क्या है, जीके में आपको चीज़ें याद रहनी चाहिए, फैक्ट्स याद रहने चाहिए, बहुत सारी चीज़ें याद रहनी चाहिए। english की अगर बात करें उसमें vocab है, vocab सारी आपको याद रहनी चाहिए। तो जी इसमें reasoning में ऐसा कुछ भी नहीं रहता। Reasoning में सिर्फ और सिर्फ आपको अपनी लॉजिकल थिंकिंग लगानी है, कोई ऐसा फॉर्मूला नहीं रहता, कोई कुछ नहीं रहता, सिर्फ आपको देखना है और थोड़ा सा दिमाग लगा के उसको सॉल्व कर देना है। तो सबसे पहले तो आपको बता दूं कि reasoning मेरे हिसाब से बहुत ईजी है। अगर आप थोड़ा सा भी पढ़ते हैं और थोड़ा सा भी समय देते हैं तो आप reasoning में पूरे मार्क्स ला सकते हैं। अगर आपकी 50 नंबर की reasoning आ रही है तो आप 50 में से 50 मार्क्स ला सकते हैं reasoning में, लेकिन थोड़ा सा पढ़ना पड़ेगा। ऐसा नहीं है कि बिल्कुल नहीं पढ़े और ऐसा भी नहीं है कि बहुत ज़्यादा पढ़ना है, थोड़ा बहुत पढ़ने से आप बहुत अच्छा स्कोर कर सकते हैं reasoning में। अब लेकिन दिक्कत कहाँ आती है? दिक्कत यहाँ आती है कि लोग ना फंस जाते हैं रिसोर्सेज के चक्कर में। लोग बहुत अलग अलग तरीके की बुक्स ले लेंगे, अलग अलग रिसोर्सेज यूज़ करेंगे। भाई जितनी ज़्यादा बुक्स लोगे ना उतनी दिक्कत आएगी आपको। तो आप लिमिटेड रिसोर्सेज रखो, एक बुक रखो, दो बुक रखो, सफिशिएंट रहती है एक बुक reasoning के लिए। लेकिन उस बुक को पढ़ने से पहले थोड़ा सा आप उस टॉपिक के बारे में पहले पढ़ लो, पहले आप उस टॉपिक के बारे में थोड़ा सा पढ़ लो, फिर आप बुक से प्रैक्टिस करो उस टॉपिक को। जैसे जो भी आप चैप्टर आपने पढ़ा, जो भी आपने टॉपिक पढ़ा, उस टॉपिक को, उस चैप्टर को आप बुक से प्रैक्टिस करो। और बाकी मॉक टेस्ट तो आप लगाओगे ही लगाओगे, मॉक टेस्ट में भी आपकी reasoning की प्रैक्टिस हो जाएगी। तो अब इतनी सारी बुक्स हैं मार्केट में, अब आपको कौन सी बुक से पढ़ना चाहिए, कौन सी बुक ठीक है, आप देखोगे तो आपको हज़ारों किताबें मिल जाएंगी। तो बहुत समय से लोग reasoning के बारे में पूछ रहे थे, तो मैं काफ़ी समय से reasoning पर रिसर्च कर रहा था। तो कुछ बुक्स मैंने देखी, उनमें से मैंने एक बुक देखी है, Aggarwal Exam Cart की बुक है non verbal reasoning की। ये english हिंदी दोनों में आती है बुक। तो मैंने अभी फ़िलहाल तो हिंदी में मंगवाई है ये बुक आप लोगों को दिखाने के लिए, आप लोगों को बताने के लिए कि कैसे पढ़ना चाहिए। मैंने सोचा यार english में तो मैं खुद भी जब पढ़ता था, मैं english मीडियम से ही पढ़ा था, english की बुक से ही पढ़ा था। मैंने सोचा इस बार यार हिंदी में मंगवा के देखते हैं बुक की हिंदी में कैसा होता है, क्या होता है। तो वही मैंने non verbal reasoning की मंगवाई है, हिंदी में इसको अभाषिक तर्कशक्ति कहते हैं। तो इस बुक को मैंने देखा, इस बुक को मैंने पढ़ा।
तो इस बुक में ऑलमोस्ट जितने भी non verbal reasoning के जितने भी चैप्टर्स बनते हैं ऑलमोस्ट सारे चैप्टर्स हैं, टोटल 19 चैप्टर्स में डिवाइड किया गया है, 19 चैप्टर्स हैं इस बुक में। और बहुत क्वेश्चंस हैं, कुछ प्रीवियस ईयर पर बेस्ड हैं क्वेश्चंस, कुछ क्वेश्चंस नए भी हैं। जैसे अब आजकल आप देख रहे हो कि एग्जाम में कई बार कुछ क्वेश्चंस नए देखने को भी मिल जाते हैं और धीरे धीरे कुछ ना कुछ लेवल धीरे धीरे इंक्रीज हो ही रहा है। तो और reasoning एक ऐसी चीज़ है, reasoning में जैसे मैथ्स में तो हम कहते हैं कि भाई प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस बहुत ज़्यादा रिपीट होते हैं, reasoning में कई बार ऐसे नए क्वेश्चंस दिखने को मिलते हैं। तो इस बुक में मुझे बहुत सारे नए क्वेश्चंस भी मिले हैं ऐसे, और ऑलमोस्ट जितने भी क्वेश्चंस देखने को मिल रहे हैं ना इस बुक में, सारे यूनिक क्वेश्चंस देखने को मिले हैं। कि जैसे मैं कोई भी क्वेश्चन देख रहा हूँ तो मेरे को ऐसा नहीं लग रहा कि सिमिलर से क्वेश्चंस हैं, हर क्वेश्चन में कुछ ना कुछ मुझे डिफरेंस देखने को मिल रहा है। लगभग लगभग सत्ताईस सौ से भी ज़्यादा क्वेश्चन हैं इस बुक में, टोटल जो उन्नीस चैप्टर हैं उनके। और आप किसी भी जैसे गवर्नमेंट जॉब की तैयारी करते हो ना, चाहे आप पुलिस की कर रहे हो, आप डिफेंस की कर रहे हो, ssc की कर रहे हो, बैंकिंग की कर रहे हो या मैनेजमेंट की कर रहे हो, ऑलमोस्ट इन सब एग्जाम्स में reasoning कहीं ना कहीं आती है। जैसे कि ssc में टीयर वन में reasoning पूछी जाती है, ऐसे ही हर एग्जाम में किसी ना किसी लेवल पर non verbal reasoning पूछी ही पूछी जाती है। तो वही है कि reasoning आपके फ्री के नंबर है। मैं ये कहूँगा कि reasoning फ्री के नंबर है। फ्री के नंबर क्यों है? फ्री के नंबर इसलिए है कि आपने कम पढ़ना है और कम पढ़ने में आप पूरा स्कोर कर सकते हो। अब जैसे जीके में तो आप जितना मर्जी पढ़ लो, आप स्कोर कर पाओगे, लेकिन आप पूरा तो कभी भी स्कोर नहीं कर पाओगे और उसके लिए भी काफ़ी पढ़ना पड़ेगा ठीक ठाक डिसेंट स्कोर लाने के लिए। लेकिन reasoning में थोड़ा बहुत पढ़कर भी आप पूरा जितने भी आपके हंड्रेड परसेंट आप स्कोर कर सकते हो। तो अब बात करते हैं कि अब जो आपको reasoning की तैयारी स्टार्ट करनी है आपको कैसे करनी है और इस बुक से आपको कैसे पढ़ना है। तो जैसा कि मैंने बताया कि पहले आपने जिस भी टॉपिक को पढ़ा है आपको उस टॉपिक को प्रैक्टिस करनी है इस बुक से, और बाकी मॉक टेस्ट तो आप लोग लगा ही रहे होगे, जो भी प्रिपरेशन कर रहे हैं मॉक टेस्ट से तो आपकी तैयारी हो ही जाती है। तो अगर ये Aggarwal Exam Cart की non verbal reasoning की इंडेक्स हम देखेंगे तो इंडेक्स में आपको 19 चैप्टर देखने को मिलेंगे। ऑलमोस्ट जितने भी चैप्टर्स होते हैं non verbal reasoning के सारे इसमें कवर हो जाएंगे। जैसे कि एनालॉगी है, सीरीज है, यहाँ मतलब यहाँ से लेकर के काउंटिंग ऑफ फिगर्स तक सीक्वेंस हो गया, जितने भी है, मिरर इमेज है और वाटर इमेज है, ये सारे चैप्टर्स आपको मिल जाएंगे। तो भाई सबसे पहले तो आपको ये पता होना चाहिए कि यार इन सब चीज़ों में ना होता क्या है। तो जब आप तैयारी कर रहे होगे और आप उस टॉपिक को पढ़ोगे तो आपको पता चल जाएगा कि उस चीज़ में क्या होता है, उसके बाद ही आपको प्रैक्टिस करनी है। और ये reasoning के जितने भी चैप्टर्स होते हैं ना, ये बहुत इंटरेस्टिंग होते हैं, बहुत मज़ा आता है इनको पढ़ने में। मुझे तो बहुत मज़ा आता था पढ़ने में, और I hope कि आप में से भी बहुत सारे लोगों को मज़ा आता होगा, क्योंकि यार ये मिरर इमेज हो गया, वाटर इमेज हो गया, पेपर फोल्डिंग, पेपर कटिंग, इतनी इंटरेस्टिंग चीज़ें होती है ना यार, इतना मज़ा आता है इनको पढ़ने में, और कब टाइम निकल जाता है, कब चैप्टर खत्म हो जाता है पता ही नहीं चलता। अब इसमें जब आप चैप्टर को देखोगे ना, जब मैंने देखा, मैंने पहला पहले पूरी पढ़ी ये बुक, मतलब देखा मैंने कि क्या क्या चीज़ें हैं इसमें, तो सबसे पहले आपको हर चैप्टर की स्टार्टिंग में कुछ थ्योरी भी देखने को मिलती है। तो जो लोग पहले चैप्टर को पढ़ रहे हैं उसके बाद इस बुक को सॉल्व कर रहे हैं, उन लोगों को भी मैं यही सजेस्ट करूंगा कि एक बार ये थ्योरी आप रीड कर लेना। थ्योरी रीड करने से क्या होगा, जो आपने पहले टॉपिक को पढ़ा है वो कहीं ना कहीं आपके माइंड में थोड़ी सी रिवीजन हो जाएगी, और हो सकता है कोई एक आधी नई चीज़ देखने को मिल जाए आपको इसकी थ्योरी में। तो थ्योरी पढ़ने में कोई बहुत ज़्यादा समय नहीं लगेगा आपका, पाँच सात मिनट ही लगेंगे हर चैप्टर की थ्योरी पढ़ने में। तो मैं ऐसे सजेस्ट करूंगा कि इस थ्योरी को एक बार ज़रूर पढ़ लेना, उसके बाद ही प्रैक्टिस करनी स्टार्ट करना। और जब प्रैक्टिस कर रहे होगे ना आप, तो देखो reasoning में कुछ क्वेश्चन ऐसे भी होंगे जो आपसे नहीं हो पाएंगे सॉल्व, काफ़ी हद तक तो अगर आपने चैप्टर को पढ़ रखा है, आपने थ्योरी पढ़ रखी है तो आपसे सॉल्व हो जाते हैं, लेकिन कई बार कोई नया क्वेश्चन देखने को मिल गया या कोई क्वेश्चन आपसे नहीं हो पा रहा सॉल्व, या किसी भी क्वेश्चन में आपको दिक्कत आ रही है, जैसे सीरीज के किसी क्वेश्चन में दिक्कत आ रही है, कहीं आ रही है, तो आपको इसमें डिटेल्ड सॉल्यूशन में मिल जाएगी। उसमें पूरा अच्छे से आपको एक्सप्लेन किया होगा कि आपको कैसे सॉल्व करना है उस चीज़ को। और यार देखो, reasoning में ना खेल प्रैक्टिस का ही है, जैसे मैथ्स में english में खेल प्रैक्टिस का ना, ऐसे reasoning में भी मैं यही कहूँगा कि खेल प्रैक्टिस का ही है। अब प्रैक्टिस का खेल क्यों है? क्योंकि देखो reasoning में जितने भी आपके क्वेश्चन आ रहे हैं ना, वो क्वेश्चंस कोई ऐसा नहीं होता कि जो सॉल्व ना हो पाए, जिसमें दिक्कत हो। सॉल्व क्वेश्चन सारे हो जाते हैं अगर आप टाइम दोगे। अगर मान लो आपसे नहीं हो पा रहा एक मिनट में, आप उसको तीन चार मिनट सोचोगे, अलग अलग तरीके अपनाओगे तो आपसे सॉल्व तो हो जाएगा, लेकिन आपको सॉल्व करना है एक मिनट से भी कम में। यानी कि reasoning में आपको कोशिश करना है कि आपकी reasoning जो आ रही है, अगर ssc की पर्टिकुलरली बात करें तो जो प्रीलिम्स का पेपर होता है उसमें जो आपकी reasoning होती है वो आपको कोशिश करना है कि दस से बारह मिनट में reasoning का आपका पूरा सेक्शन कवर हो जाना चाहिए। तो इसलिए जितनी ज़्यादा प्रैक्टिस करोगे उतना ही अच्छे से सॉल्व कर पाओगे, उतना जल्दी आप आंसर निकाल पाओगे और उतनी एक्यूरेसी आपकी बढ़ेगी। तो इसीलिए जितनी ज़्यादा प्रैक्टिस करोगे उतना अच्छा है। और इस बुक में आपको सत्ताईस सौ से भी ज़्यादा क्वेश्चंस मिलते हैं non verbal reasoning के। तो वही है कि भाई प्रैक्टिस करो। और मैंने देखे हैं काफ़ी क्वेश्चंस इसमें काफ़ी अच्छे क्वेश्चंस हैं, प्रीवियस ईयर पर भी बेस्ड हैं और यूनिक क्वेश्चंस भी हैं, नए क्वेश्चंस, जो कि कुछ ऐसे क्वेश्चन होंगे शायद आपने कभी देखे भी नहीं होंगे पढ़ते हुए। तो भाई मैं तो बस आप लोगों को यही कहूँगा कि आप जितनी प्रैक्टिस कर सकते हो उतनी प्रैक्टिस करो, उतना अच्छा है आपके लिए। और साथ ही में थ्योरी भी एक बार अगर आप स्टार्टिंग में रीड कर लोगे तो उससे भी आपको काफ़ी हेल्प मिलेगी। और क्वेश्चन सॉल्व करने के बाद एक बार सॉल्यूशन जरूर देखना। जो क्वेश्चन आपसे ईजिली हो गए हैं, आपसे बहुत जल्दी दस पंद्रह बीस सेकंड में हो गए हैं, उनका सॉल्यूशन ज़्यादा आपके लिए इंपॉर्टेंट नहीं है, उनका सॉल्यूशन देखने की आपको ज़रूरत नहीं है। लेकिन जो क्वेश्चन आपसे सॉल्व नहीं हो पा रहा या किसी क्वेश्चन को सॉल्व करने में आपको दिक्कत आ रही है और ज़्यादा समय लग रहा है, उसका सॉल्यूशन आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट बन जाता है। क्योंकि सॉल्यूशन में हो सकता है कोई ऐसा शॉर्ट ट्रिक या कोई ऐसा तरीका आपको पता चल जाए जो जहां आपका माइंड नहीं जा पा रहा था और उस रीज़न की वजह से, उस वजह से आपको ज़्यादा समय लग रहा था, तो हो सकता है वो सॉल्यूशन पढ़ने के बाद आप उसको बहुत जल्दी बहुत कम समय में सॉल्व कर पाओ और एग्जाम में भी वो आपके बहुत काम आएगा। तो भाई ये था non verbal reasoning के बारे में। अगर आप लोग किसी और टॉपिक पर कुछ भी पूछना चाहते हो, कोई भी डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ लेना। Telegram, Instagram सारे लिंक्स आपको हमारे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, आप कहीं पर भी पूछ सकते हो। इस बुक का लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, जो लोग भी इस बुक को लेना चाहें वो डिस्क्रिप्शन में लिंक में जाकर लिख सकते हैं। बाकी कुछ लोगों को ना नॉन वर्बल और वर्बल reasoning में भी फर्क नहीं पता होता, तो आपको ये बता दूं कि नॉन वर्बल और वर्बल reasoning ये दोनों अलग अलग चीज़ें होती हैं। अब देखो फर्क क्या होता है, अभाषिक और भाषिक, यानी कि जिस भी मतलब जिस चीज़ में कोई लैंग्वेज का यूज़ हो रहा है, कहीं कोई सेंटेंस है, किसी लैंग्वेज है, वो हो जाएगी आपकी वर्बल reasoning. और जहाँ कोई लैंग्वेज का यूज़ नहीं होता वो हो जाएगी non verbal reasoning. जैसे कि आपकी सीरीज हो गई, या जहाँ फिगर्स वाले क्वेश्चंस होते हैं कि कोई लैंग्वेज नहीं हो रही, फिगर हो रही है, फिगर को कंप्लीट करना है, या पेपर फोल्डिंग है, पेपर कटिंग है, वाटर इमेज है, ये मिरर इमेज है, ये सारी चीज़ें आपकी non verbal reasoning में आ जाती हैं। और जहाँ पर भी लैंग्वेज का यूज़ हो रहा है वो आपकी वर्बल reasoning में आ जाती है। तो ये जो मैंने आपको बताया ये सब मैंने आपको non verbal reasoning का बताया है। अगर आप लोग वर्बल reasoning के बारे में जानना चाहते हैं या किसी भी और टॉपिक के बारे में जानना चाहते हैं तो कमेंट कर देना, मैं कोशिश करूंगा आप लोगों के लिए जल्द से जल्द उसके ऊपर इन्फॉर्मेशन लेकर आऊँ। बाकी आप लोग तैयारी करते रहो, मेहनत करते रहो। अगर आप लोग मेहनत करोगे तो आपका सिलेक्शन ज़रूर होगा। कुछ भी डाउट आता है हमसे पूछ लेना, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है।
जिन लोगों ने अब तक हमारे चैनल्स को सब्सक्राइब नहीं किया, हमारे दोनों चैनल्स कपूर खानदान व्लॉग्स और Kapoor GuruCool को सब्सक्राइब कर दो, ठीक है। फिर मिलेंगे आपसे अगली वीडियो में।